Friends, Unique Institute welcomes you, with you very happy new year Friends, मैं आपके लिए article की series लेके आ रहा हूँ जो आपको bank, railway, ssc, sambida और जिन exams में भी English आती है उन सभी exams में आपके लिए काम आने वाली है तो आईए देखते हैं समय ना बेश्ट करते हुए हमारी series का question number one इस परकार मैं series upload करते जाओंगा आपकी ज़रुत के हिसाब से और जैसे आपके comments आते जाएंगे उस हिसाब से मैं आपको नए नए वीडियो प्रवाइट कराता जाओंगा तो आईए देखते हैं हमारा question number one He looks as stupid as क्या हैगा? मैं कहता हूँ आप copy pen लेके बैठियेगा आप अपने copy में जैसे हम जानते है article तीन होते है और कहीं होता है zero article जिसको हम no article बोलते हैं इसलिए मैंने option नहीं दिये हैं क्योंकि आप जानते हैं कि तीन में से कुछ लगेगा या फिर zero article जिसे no article बोलते हैं तो आप देखेगा जो भी आपको सही लगता है वो आप लगाईएगा बाकी में बताते जारा हूँ देखेगा He looks as stupid as क्या आएगा यहाँ पे आप देखेगा नहीं तो मैं बताता हूँ N यहाँ पे N आएगा N क्यों आएगा क्योंकि यहाँ पे O, W, L और आपने देखा होगा कि जब कभी भी हम वाल साउंड हमें मिलता है हिंदी का तो उसके according हमें यहाँ पे N लगा देखेगा I bought blank horse blank ox and blank buffalo यहाँ पे क्या आना चाहिए आप जल्दी से सोचिएगा सोचिए सोचिए चलो ठीक है मैं बताता हूँ I bought a horse an ox and a fellow a horse horse का जब साउंड करते हैं तो ऐसस स्टार्ट होता है लेकिन ox का जब साउंड स्टार्ट होता है वो वाल से होता है an ox a fellow next देखिएगा the guide knows देखिएगा क्या आएगा सोचिए चलो ठीक है मैं बताता हूँ the way अब यहाँ पे the क्यूं आएगा the guide knows यहाँ पे किसी guide ही है कैसे वेक्तिक की बात हो रही है जो ही सिर्फ रास्ते को जानता है यहाँ आम आदमी के बात नहीं हो रहे जो रास्ते को जानता है इसलिए यहाँ पे दा आएगा जब किसी चीज़ को particularized करते हैं तो वहाँ पे दा आर्टिकल लगाना पड़ता है honest man speak क्या आएगा सोचिए very good दा आएगा जब कभी भी truth होता है truth के साथ हमेशा दा का प्रयोक किया जाता है understand चलो next question पर चलते है question number five copper is useful metal क्या आएगा सोचिए चलो ठीक है मैं बता तो copper is a useful metal अब कुछ सोच रहे होंगे you के कारण यहाँ पे n क्यों नहीं आया जब हम useful जब हिंदी में लिखते हैं तो इसका जो sound है वो consonant sound है you या इस वज़े से यहाँ पे हम a लगाएंगे ना कि n चलो आगे बढ़ते हैं next question की तरफ he is honor to his country क्या आएगा जल्दी सोचिए very good an honor to his country यहाँ पे हमारा vowel sound है vowel sound के according हम यहाँ पे n का प्रियोक करेंगे बहुत अच्छे question number seven the child found egg in the nest बताईएगा क्या आएगा सोचिए सोचिए चलो ठीक है मैं बताता हूँ the child found an egg जैसा की आप समझते हैं vowel sound है हमारा और vowel sound के कारण हम यहाँ पे n का प्रियोक करेंगे बहुत अच्छे next देखते है question number eight English is easy language क्या आएगा सोचिए चलो मैं बताता हूँ English is an easy language देखे एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा जब कभी भी कोई proper noun आता है अगर English आता है उसके आगे हम कभी भी article का प्रियोक नहीं करते हैं लेकिन language में आ सकता है easy में आ सकता है easy हमारा यहाँ पे जो है हमारा adjective है और इसके करण हम यहाँ पे इसके आगे n लगा सकते हैं easy language language में हम आर्टिकल का प्रियोक कर सकते हैं आगे देखते हैं sunshine brightly question number 9 है हमारा blank sunshine brightly क्या होना चीए very good यहाँ पे हमारा the article होगा जैसा हम जानते हैं जो universal things हैं जो wishes हैं उनके आगे हमेशा the sun, the moon, the earth the sky, the stars, the galaxy इन सब के आगे हम the galaxy प्रियोक करते हैं बहुत अच्छा question number 10 है हमारा French is पहले से दिया हुआ है चलो बहुत अच्छी बात है French is a language of the people of England French जो है England के लोगों की भासा है तो यहाँ पे बहुत ही सही article प्रियोक किया गया है question number next देखते हैं Rohit is untidy boy क्या आना चाहिए यहाँ पे untidy देखेगा sound पे जाईए वहाँ पे untidy हमारा बाउल sound मिल रहा है हमको तो क्या लगाना चाहिए चलो देखते हैं an untidy boy बहुत अच्छे आप अपने copy pen से लिखते जाईएगा और मिलाते जाईएगा और इनको बार बार practice कीजिएगा मैं इस प्रकार के continue आपको article देता जाऊँगा और यह पूरी आपके एक practice series हो जाएगी I have come question number 12 I have come without umbrella जड़ा sound पकड़िये क्या आ रहा है very good umbrella हमारा यहाँ पे wall sound मिल रहा है हमको very good I have come without an umbrella question number 13 loin is blank king of waist देखेगा जो सेर होता है वो जंगल का राजा होता है ठीक है वीष्ट मतलब होता है जंगल या बीहर जिसे कहते हैं जहाँ पे एक मैदान उस मैदान का सेर राजा होता है तो यहाँ पे क्या लगाएंगे आप देखेगा a lion is the king of beast हमने एक क्यों लगाया जब कभी हम किसी जानबर की या किसी की पूरी जाती को बताते हैं यहाँ पे एक सेर की बात नहीं हो रही है यहाँ पे पूरे सेर की बात हो रही है कि सेर जो है वो एक एरिये का एक एरिये विश्यस का बीश्ट का जो है वो राजा होता है इसलिए यहाँ पे a lion is the king of तो second में हम इसलिए लगाएंगे क्योंकि सेर की पहले बात हो चेकी है already cyclone is is land तो sound पकड़िये यहाँ पे क्या आ रहा है is land एक noun है sound पकड़िये is land very good यहाँ पे आपको vowel sound मिल रहा है very good question number 15 India is honor of the home of the tiger sorry India is home of the tiger क्या आना चाहिए यहाँ पे जरह sound पकड़िये very good the India is the home of tiger यहाँ पे हम जो tiger है इंडिया उसका home है यहाँ पे हम चुकि पार्टिकॉलाइस्ट कर रहा है किसी को कि इंडिया ही ऐसी जगह है जो tiger के लिए home का है home का का काम करती है बागी और country नहीं हो सकती according to the sentence तो हमारे यहाँ पे हम दाकप रियोग करेंगे very good चलो question number next पे चलते है question number 16 I suppose he has जड़ा पकड़िये क्या होगा यहाँ पे चलो ठीक है very good आप अपनी कॉपी में नोट कर लिए जिए मैं बताता हूँ a home I suppose he has a home मुझे लगता है उसके पास एक घर है very good question number 17 पे आईएगा blank India of today different from blank India of yesterday तो क्या आएगा जल्दी बताईए India of today differ from India of yesterday चलो ठीक है देखते हैं आपने क्या सोचा है very good the India of today differ from the India of yesterday यहाँ पे हम इंडिया को particularized कर रहे हैं एक ऐसे इंडिया की बात हो रही है जो कल के इंडिया से अलग है इसलिए यहाँ पे हम the article का प्रियोग करेंगे very good question number 18 पे आते हैं he is not blank Mr. A.K. Burma without you know सोचिए क्या आएगा जल्दी से copy में note करिएगा चलो ठीक है मैं बताता हूँ he is not the Mr. A.K. Burma whom you know मतलब यह Mr. Burma ही है प्रण तो यह वो Mr. Burma नहीं है जिनको आप जानते हैं तो जब कभी भी किसी बैक्ती की बात पहले हो चुकी होती है उसके बारे में पुना बात होती है तो हम वहाँ पे the article का प्रियोग करते हैं question number 19 से और अच्छे से समझ में आएगा आपको question number 19 apple cart is blank historical noble बताईए यहां पे क्या आएगा सोचिए सोचिए चलो ठीक है मैं बताता हूँ the apple cart is a historical noble जब कभी भी ऐसा question आएगा था हम उसे कैसे पकड़ेंगे चुकि apple cart लिखा हुआ है और पिछे दिया गया है historical noble हमारा second वाला sentence तो इस ते ही निसक्रशन निकलता है कि जो आगे वाला जो apple cart है वो कहने कहीं किसी noble का नाम है और चुकि as per rule before the name of any novel we use article day understand? चलो ठीक है question number next पे आते हैं question number 20 blank boy met blank man with blank elephant and boy saw blank man feed blank elephant आप जड़ा फटा फटा अपनी copy में लिख लीजिएगा कि इसका correct answer क्या हो सकता है ए अन्दा article में से क्या हो सकता है जिरो article उसके बाद मैं बताता हूँ very good चलो ठीक है अब देखते हैं चेक करते हैं आपने कितना सही किया a boy met a man with an elephant and a boy saw the man feed the elephant देखे यहाँ पर मैं तो आपको concept बता दूँ होता क्या है जैसा कि मैंने पहले बताया जब हम किसी वेक्ती की एक बार बात कर लेते हैं तो पहली बार जब बात करते हैं तो ए एन आर्टिकल का यूज किया जाता है as per rule लेकिन जब उसी वेक्ती की या बस्तू की second time जब बात होती है तो हम आर्टिकल दाका ही प्रियोग करते हैं 90% यह फार्मूला आपका काम करेगा examination में यहाँ पे देखिएगा a boy met a man with an elephant यहाँ पे एक बार बात हुई है लेकिन sim and the boy saw the man दो बारा उसी man की बात हुई है feed the elephant क्योंकि उसी हाथी को दो बारा ख्लाया जा रहा है I think आपको साँज में आ गया होगा आईए next question पे चलते है question number 21 blank traveler follow blank path through blank forest and came to blank bridge over blank river he cross blank bridge over blank river and was glad to leave blank path through blank forest behind him सोचिए फटाक से क्या आना चाहिए माइडियर अगर आपकी सुबधानुसार अगर वीडियो का speed कम जादा हो तो आप अपने speed को कम जादा कर सकते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि YouTube में facility होती है कि आप अपने वीडियो को तेज करके या सिलो करके भी देख सकते हैं तो आप अपनी सुबधानुसार इसको कर सकते हैं चलो ठीक है देखते हैं आपका correct answer क्या आता है very good जिस परकार मैंने बताया था rule number इसके पहले वाला कि जब कभी भी same object की बात एक बार हो चुकी होती है और दो बारा फिरशे होती है तो हम second time the article का प्रियोग करते हैं जिस परकार यहां पे दिया गया है a traveler follow a path through a forest and came to a bridge over a river he crossed the bridge over the river and was glad to leave the path through the forest behind him very good I think आप बहुत अच्छे से समझ गया होंगे इसके बाद question number 12 पे आते हैं Mr. Gupta is जल्दी सोचे क्या आएगा sound पकड़ी है यहां पे चलो ठीक है very good and MP question number 23 Mr. Munna Suklawi is plank MLA सोचे क्या आएगा very good and जिस परकार हम जानते हैं जब हम इस परकार की डिग्रियां पाते हैं MP, MLA हम यहां पे sound को पकड़ते हैं हम यहां पे देखते हैं कि MLA लिखने में हमें ball sound मिला है या नहीं मिला है very good इसके बाद आते है question number 24 blank man is intelligent creature बताइए क्या article आएगा यहां पे या zero article आएगा चलो चलो देखते हैं very good आपने सही सोचा है यहां पे no article क्योंकि जब कभी भी हम किसी वेक्ती की पूरी जाती की बात करते हैं तो वहां पे हम zero article का प्रयोग करते हैं man is an intelligent creature इंसान एक बुद्धिमान जन्तु है very good इंसान जन्तु नहीं है पर यहां पे कहा जा रहा है और यह सच भी है इंसान सबसे intelligent है वो प्रकरती के सारे जनवरों को अपने बस में कर सकता है लेकिन प्रकरती का कोई भी जनवर इंसान को बस में नहीं करता लेकिन कभी try मत करना question number 25 Mohan is honest boy क्या आएगा जल्दी सोचिए very good वाल साउंड मिलता है very good dear friends अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो मेरा यह पहली वीडियो है competitive exams related तो आप मुझे जरूर कमेंट्स करके बताईएगा मैं इस परकार के ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको बना के दूँगा और अभी मैंने practice series स्टार्ट की है इसके बाद मैं आपको explain भी करूँगा और अगर आपकी requirement हुई तो मैं online class भी आपको provide कराऊँगा और अगर किसी भी परकार के chapter को समझने में आपको परिशानी होती है तो आप मुझे जरूर बताईएगा मैं आपको live class या online class के through आपको वो चीज समझाँगा बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन सुभू